Hello guys, welcome back to my channel. So आज की इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ, आप अपने घर के छत पर या फिर कहीं भी कैसे गोभी उगा सकते हैं। ये देखिए, मैंने ये गोभी अपने घर के छत पर गमले में उगाया है। आप भी अपने घर के छत पर किस प्रकार से गोभी लगा सकते हैं, ये आप देखिए इस वीडियो में। इसे मैंने आज से 20 दिन पहले इस गमले में लगाया था और आज ये गोभी निकल के तैयार हो रहा है। एक बार और निकला था गाइस, उसे हम लोगों ने तोड़ लिया था। ये दूसरी बार निकला है गोभी। तो इसमें ये भी फ़ायदा है कि आप इसका पौधा एक बार लगाएंगे तो आप कितनी बार गोभी खाएंगे। और ये घर की सब्जी है, यानी कि बिना खाद की, बिना इंजेक्शन की, ये टोटली ऑर्गेनिक है। और ऑर्गेनिक सब्जी का स्वाद बहुत ही टेस्टी लगता है गाइस, क्योंकि बाज़ार में जो सब्जियां मिलती है उसमें बहुत सारे तरह तरह के खाद, इंजेक्शन लगे रहते हैं। आजकल की सब्जियां ऑर्गेनिक नहीं रहती है, लेकिन आप घर के छत पर उगा के खाएंगे तो आपको ऑर्गेनिक सब्जियां मिलेगी। तो इसी प्रकार से मैंने गोभी लगाई है। आप देख सकते हैं मैंने कितनी सारी गोभियाँ के पौधे लगाए थे और सारे लग चुके हैं और आज गोभी दे रही है। गोभी सेहत के लिए भी बहुत फायदेमंद होता है और आजकल ठंडे के मौसम में सब्जियां तो बहुत मिलती है, क्योंकि सब्जियां अभी बहुत होती है, इसीलिए मैंने भी घर में तरह-तरह की सब्जियां लगा रखी है और मैं भी ऑर्गेनिक खा रही हूँ। ये देखिए आप, मैंने कितने सारे गोभी लगाए हैं। मैंने, आप देखिए, मैंने तीन गमले में गोभी लगाई थी और मेरा तीनों में अभी छोटा-छोटा गोभी आकर के तैयार है। इसमें आप देख सकते हैं छोटा सा गोभी निकला है और ये तीन चार दिनों में बड़ा होकर के खाने लायक हो जाएगा। तो इसे मैं तोड़ लूँगी और फिर इसमें बाद में धीरे-धीरे नई गोभी आने लगेगी। तो मैंने आपको बताया कि आप एक बार इसका पौधा लगाओगे तो कितनी बार गोभी खाओगे। इसे लगाना बहुत ही आसान है। आप कोई भी गमला ले लीजिए मीडियम साइज का और उस गमले में मिट्टी भर लीजिए। मिट्टी भर करके उसमें गोभी का पौधा को गाड़ दीजिए। उसमें अच्छे से पानी डालिए हर दिन और इसे धूप में ज़रूर रखिए, क्योंकि धूप में नहीं रखिएगा तो ये सड़ जाएगा, इसका पौधा सड़ जाएगा। तो आप इसे धूप में रखिए। इसे मैंने कुछ नहीं बीस दिन पहले लगाया था और इसे हर दिन पानी दिया अच्छे से और धूप तो लग ही जा रहा है छत पर। और आज ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है। इसकी गोभी तो टेस्टी लगेगी ही, लेकिन इसकी पत्तियां का भी चटनी बनाई जाती है और इसकी पत्तियां की चटनी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो मैं गाइस इसकी पत्तियां भी खाती हूँ कभी-कभी, जैसे मुझे चटनी खाने का मन करता है या फिर साग खाने का मन करता है तो मैं थोड़ी सी पत्तियां इसकी तोड़ लेती हूँ। इसकी पत्तियां की चटनी मिक्सी ग्राइंडर में आप भी बना सकते हैं और खा के मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको इसकी पत्तियां की चटनी कैसी लगी। इसकी पत्तियां की चटनी के लिए आप इसकी चार पांच पत्तियां ले लीजिए, उसे अच्छे से धो करके साफ कर लीजिए। उसके बाद उसमें तीन चार लहसुन की कलियां और और एक हरी मिर्च, यानी कि आप ज़्यादा तीखा खाते हैं तो आप दो हरी मिर्च डाल दीजिए। मैं उतना तीखा नहीं खाती हूँ, इसलिए मैं एक डालती हूँ। और थोड़ा सा सरसों का तेल और थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए और इसे पीस करके खाइए चावल के साथ। यानी कि आप दोपहर के टाइम में जो भी खाते हैं, मैं तो दोपहर के टाइम में राइस पसंद करती हूँ तो मैं इसे राइस के साथ प्रेफर करती हूँ। तो आप भी इसे राइस के साथ खा करके देखिए, इसका पत्तियाँ भी बहुत ही टेस्टी लगी है क्योंकि ये टोटली ऑर्गेनिक है। और गाइस जब ये गोभी देना बंद कर देगा, यानी कि अब लगेगा कि नहीं, अब इसमें न्यू गोभी नहीं आएगा, तो इसकी पत्तियाँ का फिर मैं साग बना करके खा लूँगी, यानी कि घर का ऑर्गेनिक साग। ये बहुत ही टेस्टी लगता है। इसकी सारी पत्तियाँ को तोड़ करके, धो करके अच्छे से, यानी कि सारी मिट्टी वगैरह निकाल करके, इसे लहसुन और थोड़ा सा मेथी और मिर्चा डाल करके इसे अच्छे से कट करके इसकी पत्तियों को उसमें भून दूँगी। फिर ये अच्छे से पक जाएगा तो भी आप इसे राइस के साथ खा सकते हैं। वो भी बहुत टेस्टी लगता है और हेल्थ के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। हरी सब्जियाँ का तो क्या ही कहना, हरी सब्जियाँ तो डॉक्टर कहते हैं कि ज़्यादा हरी सब्जियाँ खाओ तो हरी सब्जियाँ खाने से बहुत सारी बीमारियों से दूर रहते हैं। और घर की हरी सब्जियाँ का तो बात ही कुछ अलग है क्योंकि ये खाद फ्री है और इसमें इंजेक्शन नहीं लग रहा है। तो मैं कोशिश करती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा मेरा घर में हरी सब्जियाँ उगे और मैं घर का ही हरी सब्जियाँ सप्ताह में एक बार बना करके खाऊं। इसी प्रकार से मैंने बहुत सारी हरी सब्जियाँ उगा रखी है घर में। मैं आपको एक एक करके सारे दिखाऊंगी। मैंने साग, टमाटर, मिर्चा, धनिया पत्ता ये सब भी लगा रखा है। वो भी मेरा जब होने लगेगा, अभी हुआ नहीं है तो मैं आपको दिखाऊंगी। गोभी के बहुत से रेसिपी होते हैं, जैसे कि आप गोभी की सब्जी बना सकते हैं या फिर गोभी खिचड़ी में भी डलाता है। अभी ठंडी के टाइम में पूरा वेजिटेबल डाल करके घर में खिचड़ी बनाई जाती है, जैसे मटर छेमी और गोभी और तरह तरह की सब्जियां डाल करके खिचड़ी बनाई जाती है। तो इसका टेस्ट काफ़ी निखर करके आता है और काफ़ी टेस्टी लगता है। या फिर आप gobi manchurian gobi manchurian तो बच्चे को बहुत ही पसंद होता है, बच्चे बहुत पसंद करते हैं gobi manchurian. फिर गोभी के साथ आप मिक्स वेज या फिर सिर्फ गोभी की सब्जी कुछ भी आप बना सकते हैं। तो गोभी के अनेक रेसिपीज़ है और इसका स्वाद तो काफ़ी अच्छा होता है, सभी को पसंद आता है। अभी ठंडी के टाइम में मैं अक्सर gobi ka paratha बनाई करती हूँ, ये भी घर में सबको बहुत पसंद है और काफ़ी हेल्दी होता है ये। सो गाइज़ आपको मैंने दिखा दी कि आप घर पर किस प्रकार से घर की उगाई हुई सब्जी खा सकते हैं। आजकल मिलावटी भरे ज़माने में अच्छा होगा कि बेहतर होगा कि हम अपने घर पे ही कुछ ज़्यादा सब्जियां मेहनत करके उगाएं और घर के ही खाना खाएं।
उससे हमारा हेल्थ अच्छा रहेगा और हमारा इम्यूनिटी भी अच्छा रहेगा। सो आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा होगा, मैंने आपको जानकारी कैसी दी, सो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरे वीडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि मैं और आपके लिए अच्छे अच्छे नए नए वीडियो लेकर के आऊँ। तो आज मैं यहीं पे अपना वीडियो समाप्त करती हूँ। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।